चलिए दोस्तो, आज इस वीड़ियो में मैं बताऊंगा आपको कल आपको किस दाम पर आपको शेर खरीदना है, तो बहुत ही बहदरीन वीड़ियो होगा, याद रखिए सेंटर में आपको जो दिख रहा है वो है पिवोड़, पिवोड़ यानि जो मैंने मेंशन किया उपर में अगर वो share इस रुपीज में open होता है तो याद रखिए वो good sign होता है खरीदी का point बन सकता है लेकिन अगर वो R1 यानि resistance 1 cross करता है 2 cross करता है या 3 cross करता है या वो जबदस रहेगा वो चड़ता जाएगा वो stock उस दिन के लिए बहतर रहेगा suppose अगर pivot point से पहले ही यानि गिर कर open होता है तो याद रखिए वहाँ पर गिरने के chances ज्यादा हो जाते हैं जो कि 80% हो जाते हैं और S1 यानि support 1, support 2, support 3 S1, S2, S3 अगर यहाँ पर गिरता है तो याद रखिए वो गिरता ही चले जाएगा यह रहा इनकी strategy इस शेर की लेकिन याद रखिए खुद भी study कीजिए अपना दिमाग लगाईए और खुद decision खुद लीजिए this video is for education purpose only ओके दोस्तों thank you so much